बहुत सालों पहले एक राजा थे जिनका नाम इंद्रद्युम्न था। वे राजा भगवान विष्णु के परम भक्त थे। इंद्रद्युम्न राजपाट छोड़ के भगवान का ध्यान करने बैठ गए। वे भगवान के ध्यान में इस तरह लीन थे कि उन्हें बाहर का कुछ भी पता नहीं चलता था। एक दिन ऋषि अगस्त्य राजा के पास आए, परंतु राजा उनका स्वागत नहीं कर पाए क्योंकि वे भगवान के ध्यान में तल्लीन थे। ऋषि अगस्त्य से यह अपमान सहा नहीं गया। ऋषि ने क्रोधित होकर राजा को श्राप दिया कि वह एक हाथी बन जाए। इस कारण इंद्रद्युम्न गजेंद्र नाम के हाथी बन गए। उन्हीं दिनों एक गंधर्व हुहु अपनी पत्नियों के साथ एक तालाब में मस्ती कर रहे थे। उस समय ऋषि देवाला उस तालाब में नहाने आए। हुहु गंधर्व ने बिना सोचे तालाब के अंदर जाके ऋषि का पैर खींच लिया। ऋषि हुहु पे बहुत क्रोधित हुए और उन्होंने उसे मगरमच्छ बनने का श्राप दिया। एक बार गजेंद्र उसी तालाब में भगवान को चढ़ाने के लिए कमल लेने आया, जिस तालाब में वह मगरमच्छ रहता था। गजेंद्र को देख के उस मगरमच्छ ने उनका एक पैर पकड़ लिया। गजेंद्र ने अपना पैर छुड़ाने की बहुत कोशिश की, लेकिन मगरमच्छ की पकड़ इतनी शक्तिशाली थी कि वो अपने आप को छुड़ा नहीं सका। तब गजेंद्र भगवान विष्णु से प्रार्थना करने के लिए उनकी स्तुति करने लगे। इस स्तुति का नाम गजेंद्र मोक्ष है। वह स्तुति इतनी प्रभावशाली थी कि भगवान गजेंद्र को छुड़ाने आ गए। भगवान ने सुदर्शन चक्र से मगरमच्छ की गर्दन काट दी और गजेंद्र को छुड़ा दिया। भगवान के आने के प्रभाव से गजेंद्र पुनः इंद्रद्युम्न बन गया और भगवान के धाम चला गया और मगरमच्छ गंधर्व हुहु बन गया और अपने धाम चला गया। गजेंद्र मोक्ष की स्तुति बहुत ही प्रभावशाली मानी जाती है। यह स्तुति बहुत ही सुंदर है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक बटन पर क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।